नमस्ते। कुछ दिनों में नया वर्ष आने वाला है और इस नए वर्ष को हम और आप जैसे करोड़ों लोग तरह तरह से मनाएंगे। कोई पार्टी करेगा, कोई पटाखे छोड़ेगा, कोई अलग अलग तरह के कोई कार्यक्रम करेगा। लेकिन हमको तो ये पता होना चाहिए कि यह नया वर्ष मनाया ही क्यों जाता है एक जनवरी के दिन। ये जानना इसलिए भी आवश्यक है क्योंकि इस एक जनवरी का या कि जो नया वर्ष है इसका अप्रैल फूल्स डे से भी बड़ा गहरा एक ताल्लुक है, एक रिश्ता है, एक कनेक्शन है। आप निश्चित रूप से जानना चाहेंगे कि हम क्या बात कर रहे हैं। जी, हम जो बात कर रहे हैं वो ये है कि जो नया वर्ष जिसको कहते हैं, तो यदि भारतीय परंपराओं से चला जाए तो भारत की परंपरा में जो नववर्ष होता है वो उत्तर भारत के पंचांग से चैत्र शुक्ल पक्ष प्रतिपदा से आरंभ होता है और जो विंध्य के दक्षिण के यानी महाराष्ट्र और दक्षिण के जो पंचांग हैं उनमें से चैत्र कृष्ण प्रतिपदा से आरंभ होता है। और यह लगभग जिसको हम कहते हैं ये होलिका के, आप ये समझिए कि पंद्रह बीस दिन बाद से होता है। और हमारा जो मानक जो पंचांग है भारत का, जो शक संवत से संचालित होता है, उसमें ये तेईस या चौबीस मार्च को आता है। तो यह भारत का जो पंचांग है वो पूरे विश्व में आज तक अकेला ऐसा पंचांग है जो लूनी सोलर है। लूनी सोलर का मतलब आप ये समझिए कि जो चंद्रमा और सूर्य दोनों के साथ में संबंध स्थापित करता है। वो कैसे? कि वो जो हमारा जो पंचांग है वो वैसे तो चंद्रमा के हिसाब से चलता है, क्योंकि चंद्रमा की कलाओं से ही हमारे यहाँ ज्वार भाटे आते हैं और चंद्रमा की कलाओं से ही मौसम के परिवर्तन होते हैं। लेकिन प्रत्येक तीन वर्ष में उसको वापस सूर्य के कैलेंडर से अलाइन कर दिया जाता है और अलाइन करके एक अधिक मास लेके और उसको वापस वहीं ले आया जाता है। अब पूरे विश्व में आप देखेंगे तो या तो आप पाएंगे कि एक लूनर कैलेंडर है जैसा कि इस्लामिक परंपरा में है या बेबीलोनियन परंपरा इत्यादि में था, और या फिर आप पाएंगे कि वो सोलर कैलेंडर है। तो ये लूनी सोलर कैलेंडर का जो कॉन्सेप्ट है वो भारतवर्ष में पूरी तरह से यूनिक है, हमारा एक यूएसपी है वो। और इसीलिए पूरा विश्व जो था वो भारत में आकर और गणितीय पंचांग इत्यादि का अध्ययन करना चाहता था। और मैं जब आगे आपको बताऊंगा तो ये भी बताऊंगा कि किस प्रकार से जो पश्चिम वाले थे वो यहाँ आते और गणित का अध्ययन करने और किस लिए आते थे, सबसे अधिक उसकी आवश्यकता उनको इस पंचांग के लिए ही थी, क्योंकि जो कृषि आधारित व्यवस्था होती है उसमें पंचांग का अत्यधिक महत्व होता है, क्योंकि पंचांग के आधार पर ही आप खेती करते हैं, आप फसलें बोते हैं, आप फसलों के काटने का समय निर्धारण करते हैं इत्यादि इत्यादि।
अब चलते हैं हम जूलियस सीजर के शासनकाल में। 46 सीई यानी 46 ईस्वी में उसने एक जूलियन कैलेंडर प्रतिपादित किया, जिसमें जूलियन कैलेंडर उन्होंने पूरी तरह से सूर्य आधारित कैलेंडर और उसमें 365 दिन रखे। लेकिन समस्या यह है कि पृथ्वी जो सूर्य के चारों ओर जो चक्कर काटती वो 365 दिन नहीं होते, उसमें 365 से कुछ अधिक दिन होते हैं। वो तीन सौ पैंसठ एक बटा चार से थोड़ा सा कम होता है। तो इस जूलियन कैलेंडर के आधार पर ये व्यवस्था चली तो अवश्य, लेकिन धीरे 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 ये पाया गया कि जूलियन कैलेंडर जो है वो पिछड़ता गया और 1577 ईस्वी आते आते उसमें लगभग 10 दिन का अंतर आ गया। 1577 में पोप हुआ करते थे ग्रेगरी, तो उनके समय में जब ये समस्या सामने लाई गई और उस समय तक चूंकि इनकी एज ऑफ एक्सप्लोरेशन आरंभ हो चुकी थी और इनको भारी समस्याएं आ रही थी नेविगेशन में, तो इसमें फिर उन्होंने एक कमेटी अपॉइंट की जिसमें एक फिजिशियन थे एलोइसिस लिलियस और एक खगोल शास्त्री थे एस्ट्रोनॉमर क्लेवियस। तो ये लिलियस और क्लेवियस की टीम ने पाँच वर्ष लगाकर और फिर इसमें करेक्शंस प्रस्तावित किए और उसमें इसको कैलेंडर को दस दिन और आगे ले जाया गया। दस दिन आगे ले जाकर और फिर ये जो लीप ईयर वाला सिस्टम है वो डाला गया, यानी हर चार वर्ष में आप एक दिन एक्स्ट्रा ऐड किया जाएगा। लेकिन उससे एक और समस्या उत्पन्न हो गई कि यदि ऐसा करते हैं तो सौ साल में ये आगे चला जाएगा, तो फिर जो सौवां वर्ष है उसमें भी इन्होंने ये कहा कि जो 400 से विभाजित होने वाला जो शताब्दी वर्ष है उसमें ही लीप ईयर होगा और बाकी तीन में नहीं होगा। तो इस प्रकार ये लगभग इसको जो धरती का जो चक्रकाल था उसके लगभग बराबर ले आए। अब आप ये ये देखें कि पूरे के पूरे जिसको हम नॉन क्रिश्चियन विश्व कहते हैं, उस नॉन क्रिश्चियन विश्व में इन परंपराओं का प्रतिपादन नहीं होता था। जब भारत में आए अंग्रेज तो इन्होंने देखा कि यहाँ तो एक बहुत ही बड़ा एक विकसित पंचांग है जिसको कली पंचांग कहते थे, जो कि 3102 ईसा पूर्व से चला आ रहा था। तो फिर इन्होंने कहा कि भाई इसको ऐसे कैसे किया जाए। अच्छा, जो अंतर आ रहे थे जो उनके ग्रेगोरियन कैलेंडर को बहुत सारे लोगों ने बहुत आगे तक नहीं माना। आपको ये बताऊं कि सत्रह सौ बावन तक तो अमेरिका ने भी इसको अडॉप्ट नहीं किया था और जो ब्रिटिश कैपिटलिस्ट थे उन्होंने भी इसको अडॉप्ट नहीं किया था ग्रेगोरियन कैलेंडर को। और तो और आपको एक बड़ा ही रुचिकर तथ्य बताता हूँ कि जिसको हम रशिया का अक्टूबर रेवोल्यूशन बोलते हैं और उसकी डेट जो है वो सत्रह अक्टूबर बताई जाती है, वो वस्तुतः ग्रेगोरियन कैलेंडर में नवंबर रेवोल्यूशन है, क्योंकि तब तक कैलेंडर जो था वो करीब तेरह चौदह दिन आगे जा चुका था। उन्नीस सौ सत्रह तक टर्की भी इसी ऊहापोह में था कि वो इस्लामिक कैलेंडर अडॉप्ट करे या कि जूलियन कैलेंडर पर रहे। अंततः उसने ग्रेगोरियन कैलेंडर उन्नीस सौ सत्रह में जाके अडॉप्ट किया। अब जब अंग्रेज़ यहाँ आए और दूसरे स्थानों पर भी गए, जहाँ पर भी वो देखते थे कि उनके जो प्राचीन पंचांग हैं उनको उपयोग में लाया जाता है और वो लगभग सभी के सभी, विशेषकर जो उत्तरी गोलार्ध है, उसमें उनका जो तारतम्य होता था वसंत ऋतु से होता था। जैसे भारत में बताया मैंने आपको कि वो होली के पंद्रह दिन बीस दिन बाद ये सारा कार्यक्रम होता है। तो उन्होंने फिर फर्स्ट अप्रैल को ये ये देखा कि सबका इसका यदि निकाला जाए तो जैसे तमिलनाडु में उगाड़ी होती है या बाकी शेष भारत में आप पाएंगे कि अलग अलग तरह के बिहू होगा, बैसाखी होगी इत्यादि, इनका करीब मीन टाइम फर्स्ट अप्रैल आता। तो उन्होंने अप्रैल में जो भी लोग नववर्ष मनाते थे उनको फूल बोलना आरंभ किया और अप्रैल फूल करके वो परंपरा बनाई। और जो जिसको आप आज अप्रैल फूल्स डे से मनाते हैं, तो अप्रैल फूल जिनको बोला जाता है, जो अप्रैल वाले गधे हैं, वो सारे के सारे वो हैं जो ग्रेगोरियन कैलेंडर नहीं मानते और अपनी परंपरा मानते हैं। जबकि यह विज्ञान से सिद्ध हो चुका है कि जो अप्रैल वाला या जो चैत्र मास वाला जो पंचांग है वही सही पंचांग है। नव वर्ष का आरंभ पूरे भारत में जो भारत सरकार ने तय कर रखा है तेईस चौबीस मार्च, उसी को होना चाहिए, एक अप्रैल को होना चाहिए। और इस अप्रैल फूल को प्रचारित करने वाले जो फूल्स हैं उनका हमें पूरी तरह से तिरस्कार करना चाहिए। और तिरस्कार करने के साथ साथ जिसको हम आजकल कहते हैं कि बायकॉट भी करना चाहिए, क्यों नहीं। दूसरी ओर और भी नया वर्ष जो है, जो पूरा का पूरा हमारा जो व्यापारी वर्ग है वो दिवाली से नववर्ष मनाता है। तो आप भले होली से नववर्ष मनाएं, होली के पंद्रह दिन बाद से आरंभ करें या दिवाली में आरंभ करें, किसी भी प्रकार से जो नववर्ष है वो या तो वसंत ऋतु में होगा और या फिर शिशिर ऋतु में होगा या शरद ऋतु में होगा। शरद यानी शरद पूर्णिमा के आसपास होगा, फाल्गुन पूर्णिमा के आसपास होगा या आपकी शरद पूर्णिमा के आसपास होगा। तो अब आपके ऊपर है कि इन सब जानकारियों के बाद भी आप अपना नववर्ष, आप अपना बहुमूल्य समय, आप अपना बहुमूल्य धन और आपका अपना बहुमूल्य आपकी जो भावना है वो किस नववर्ष के साथ देना चाहते हैं। जय हिंद, वंदे मातरम।